First boot animation इसमें अवेलेबल है असूस रॉग। तो अगर आपको जो आर ओ जी डिवाइस है, असूस का जो आर ओ जी डिवाइस है उसका जो boot animation चाहिए अपने डिवाइस में, गेमिंग का डिवाइस आप अपने डिवाइस को समझ के यूज़ करते हैं ऑफकोर्स, तो आप इस boot animation को ट्राई कर सकते हैं। एक चीज़ मैं आपको बता दूं, ये जो boot animation मैं आपके साथ शेयर कर रहा हूँ ये directly as a Magisk module भी आप यूज़ कर सकते हैं, या फिर अगर आपके डिवाइस में एज अ Magisk Module काम ना करें तो इट्स वेरी ईजी, आप वहाँ से boot animation dot zip file निकालिए, उसके बाद आप अपने डिवाइस में बूट एनिमेशन डॉट जिप के साथ उसे रिप्लेस कर दीजिए with any rooted file manager, empty manager आप यूज़ कर सकते हैं, मी एक्सप्लोरर भी आप यूज़ कर सकते हैं। सेकंड जो boot animation इस लिस्ट में अवेलेबल है that is for the hyper O S lovers. तो अगर आपको Xiaomi का हाइपर ओ एस का अपडेट देखने को नहीं मिला है बाय एनी रीज़न, या आपके डिवाइस में सपोर्ट नहीं कर रहा है और आपको हाइपर ओ एस का boot animation चाहिए, तो yes you can get that very easily. बस आपको इस सेकंड वाला मॉड्यूल इंस्टॉल करना है एंड आप इसमें हाइपर ओ एस का जो है boot animation अपने डिवाइस में ट्राई कर पाएंगे, जो कि almost exactly looking similar to hyper O S और थोड़ा सा न्यूली है, मॉडिफाइड है, तो यस थोड़ा सा ज़्यादा बेटर लग सकता है आपको as compare to the normal one, original one. और ये भी सेम तरीके से इंस्टॉल करने का एज अ Magisk Module, या फिर आप इसकी जो boot animation dot zip file है उसे रिप्लेस कर लीजिए अपने डिफ़ॉल्ट सिस्टम के साथ। दिस वन इज़ रैंडम अगर आप बोलेंगे आप, तो इसे भी आप डायरेक्टली इंस्टॉल कर सकते हैं अगर आपको इसे अपने डिवाइस में इंस्टॉल करने का कोई ज़्यादा मूड है तो, बिकॉज इट्स लुकिंग कॉमन और इसमें बस आपको इस तरह से एक एनिमेशन देखने को मिलेगा, उसके अलावा और कुछ नहीं है। जैसे वो हाइपर ओ एस था या वो आर ओ जी था, इसमें ऐसा कुछ नहीं है, ये नॉर्मल सा है तो देखने में थोड़ा सा कूल लगता है और समटाइम्स जो आपकी स्क्रीन की डेंसिटी है उसके हिसाब से वो मैच नहीं करता, लेकिन ये काफ़ी कॉमन है। इसके लिए एक गाइड है मेरे पास जो अगर आप चाहें तो मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूँ, लेकिन नॉर्मली अगर आप इसे इंस्टॉल करेंगे, अगर एवरीथिंग इज़ गुड, तो आप इसे डेफिनेटली अपने डिवाइस में ट्राई कर सकते हैं। इसे ट्राई करने के लिए भी सेम प्रोसेस है एज ए Magisk Module, या फिर आप इसे डायरेक्टली भी इंस्टॉल कर सकते हैं। एक और जो ये जो मॉड्यूल है, ये जो boot animation है, ये भी गेमर्स के लिए, अगर आपने MIUI ROG एडिशन के साथ साथ ये MIUI Razer एडिशन नाम की कस्टम रोम ट्राई करी होगी, उसमें आपको इस तरह से वॉलपेपर्स देखने मिलते थे गेमिंग एडिशन वाले, तो ये उस तरह का एक boot animation है जो आप अपने डिवाइस में ट्राई कर सकते हैं। एंड इसमें कोई ज़्यादा बड़ी बात नहीं, सिंपल नॉर्मल सा ये boot animation है और ये भी ज़्यादातर गेमर्स को ही टारगेट करेंगे, लेकिन काफ़ी सारे यूज़र्स को वैसे भी ये boot animation ज़्यादा अच्छा लगता है, तो अगर आप उस केस में उस रीज़न की वजह से ट्राई करना चाहते हैं, you can try that as a Magisk module या फिर जिस तरह से भी। इस लिस्ट का last but not the least, ये भी काफ़ी इंटरेस्टिंग सा boot animation. ये boot animation फिलहाल जितने मैंने आपके साथ boot animation शेयर करे उनसे थोड़ा सा डिफरेंट है। कैसे? बिकॉज इसका जो रेजोल्यूशन है वो काफ़ी ज़्यादा है, काफ़ी हाई फाई रेजोल्यूशन के साथ ये आपको देखने को मिलेगा। उसके अलावा कोई ज़्यादा मेन डिफरेंस इसमें आपको देखने को नहीं मिलेगा। तो ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलेंगी। इस, इस boot animation को इंस्टॉल करने के लिए भी प्रोसेस सेम है एज ए Magisk Module, या फिर आप मैनुअली भी इंस्टॉल कर सकते हैं। सभी लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में देखने को मिल जाएंगे। अगर वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। Thanks for watching and good bye.